दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि पूरी वर्ल्ड वाइड ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, चाहे वो टेलीकॉम इंडस्ट्री हो या फिर रियल इस्टेट हो और या फिर मेडिकल डिपार्टमेंट हो और या फिर पूरी वर्ल्ड वाइड जितनी भी बड़ी बैंक्स हैं वो भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही हैं। ऐसे में चलते पूरी वर्ल्ड वाइड जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं वो क्या कर रही हैं, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही हैं। आखिर क्या पर्पज है कि हर एक बड़ी कंपनी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है? सिर्फ एक रीज़न है, अपने बिजनेस का जो ग्रोथ रेट है उसको इंक्रीज करने के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही हैं। ऐसे में चलते अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ निकल करके आई है, आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, नाइकी की तरफ से। ऐसा आपने देखा होगा हर एक ब्रांड क्या कर रही है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही हैं, लेकिन अभी तक आपने कोई भी जो जूते बनाती है कंपनी उसके बारे में नहीं सुना होगा। लेकिन फाइनली नाइक कंपनी की तरफ से यहां पर इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हो चुका है और आई होप कि आप लोग नाइक का नाम ज़रूर सुने होंगे। नाइकी के बहुत अच्छे अच्छे शूज आते हैं, मैं भी लाइक करता हूं और इनको यूज़ भी करता हूं। तो फाइनली क्या हुआ है, नाइकी ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे सप्लाई चेन मैनेजमेंट के लिए। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि पूरी वर्ल्ड वाइड जितनी भी बड़ी कंपनीज होती हैं, सप्लाई चेन मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के लिए। तो यहाँ पर फाइनली नाइकी ने अनाउंसमेंट कर दिया कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम अपने बिजनेस का जो ग्रोथ रेट है उसको हम मेंटेन कर पाएंगे और इंक्रीज भी कर पाएंगे। तो ये थी पहली और इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप सभी लोगों के लिए। अब हम बात करेंगे यहाँ पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी तो जो है पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस हो चुकी है, जितनी भी बड़ी कंपनीज है उन्होंने भी अडॉप्ट कर लिया है और आने वाले टाइम में हम देखेंगे कि हर एक जगह ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी छा चुकी है। ऐसे में चलते टेलीकॉम इंडस्ट्री भी स्टार्ट कर चुकी है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़। वोडाफोन, आई थिंक आप ज़रूर जानते होंगे वोडाफोन कंपनी के बारे में, बहुत अच्छी कंपनी है, टेलीकॉम इंडस्ट्री है। तो वोडाफोन ने फाइनली क्या किया है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनके बहुत बड़े नंबर में सप्लायर्स हैं और उन सप्लायर जितने भी लोग हैं उसमें वेरीफाई करने के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे। क्योंकि आपको पता है कि जितना बड़ा नेटवर्क होता है किसी भी कंपनी का, उतना ज़्यादा उन यूज़र्स का आइडेंटिटी फाइंड करने के लिए, उनको वेरिफिकेशन करने में, जो डिटेल होती है कंपनी की उसको वेरीफाई करने में, जो कस्टमर के डिटेल होते हैं उनको वेरीफाई करने में कहीं ना कहीं बहुत ही दिक्कत होती है। इसकी वजह से ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जब यूज हो जाएगी तो बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी होगी, उसके साथ साथ जो काम करने का तरीका होगा वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, बहुत ही कम टाइम में ज़्यादा काम होगा और 100% ट्रांसपेरेंसी इसमें होगी। तो इसकी वजह से जो वेरिफिकेशन होने वाले हैं वो बहुत ही फास्ट हो जाएंगे। तो ये थी फ्रेंड्स दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ वोडाफोन कंपनी की तरफ से। अब हम यहाँ पर बात करेंगे फ्रेंड्स फ्रांस की तरफ से बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ निकल करके आई है, क्योंकि वहां पर अभी तक Bitcoin Legal तो था नो डाउट, लेकिन आपको पता है कि हर एक कंट्री में बहुत अच्छे टाइट रूल और रेगुलेशंस लगते हैं। इसकी वजह से बिटकॉइन वहां पर 100% वहां की गवर्नमेंट रेगुलेट कर चुकी है, लीगल कर चुकी है, उसको एज ए मनी मान लिया है। जी हाँ, और वहां पर ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी हो चुका है फ्रांस कंट्री में कि बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी को एज ए मनी यहां पर रेगुलेट कर दिया गया है। और जो पहला कंट्री था जापान, उसने भी एज ए करेंसी बिटकॉइन को रेगुलेट किया था, जो कि अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर ब्राजील कंट्री से, यहाँ पर जो न्यूज़ निकल करके आई है ब्राजील में, मैं आपको बताऊं already crypto currency, bitcoin exchange, ATM सब कुछ वहां पर रेगुलेट हैं, लेकिन वहां के जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है जितनी भी डिग्रीज होती हैं, जो डिप्लोमा है, वो ब्लॉकचेन बेस्ड पर होने जा रहे हैं। क्यों? उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। आपने इंडिया में भी देखे होंगे बहुत सारे डिप्लोमा, बहुत सारी डिग्रीज होती हैं जिसमें कुछ फेक होते हैं या फिर कुछ नंबर फेक ऐड हो जाते हैं या फिर कुछ सोर्स लगा करके, अ, डिग्री जो है वो फर्जी यूज हो जाती है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है। ऐसे में चलते किसी की फर्जी डिग्री या फिर फ्रॉड, स्कैम इस तरीके से कुछ भी नहीं हो पाएगा और जो प्रॉपर स्टूडेंट है उसका वेरिफिकेशन करने में बहुत ईजी होगा। तो ब्राजील कंट्री में क्या हुआ, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने वहां पे अनाउंसमेंट कर दिया कि जो भी डिग्री होगी, जो भी डिप्लोमा होगा वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड होगा। तो ये आने वाले टाइम में हम अपने इंडिया में भी देख सकते हैं कि हर जगह ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर साउथ कोरिया। जी हाँ, बहुत बड़ा क्रिप्टो करेंसी का मार्केट है साउथ कोरिया कंट्री, और साउथ कोरिया कंट्री में भी ऑलमोस्ट क्रिप्टो करेंसी रेगुलेट हो चुकी है, एक्सचेंज रेगुलेट हो चुके हैं, एटीएम्स भी लगे हुए हैं, आईसीओ हर तरीके से रेगुलेट है वहां पर। लेकिन अभी पूरी 100% अच्छे तरीके से टर्म्स और कंडीशन लगा करके यहाँ पर लीगलाइज कर दिया गया है क्रिप्टो करेंसीज को। जो साउथ कोरिया का फाइनेंशियल रेगुलेटर्स हैं, जितने भी ऑफिसर्स हैं, उन सभी लोगों ने पूरी Research और एनालिसिस करने के बाद में क्या किया है, क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट कर दिया है। तो कहने का मतलब पूरी वर्ल्ड वाइड क्या हो रहा है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का एडॉप्शन बड़ी-बड़ी कंपनीज कर रही हैं और जितने भी अच्छे कंट्री हैं, जो बड़े कंट्री हैं, वो क्या कर रहे हैं, बिटकॉइन को रेगुलेट कर रहे हैं, उनके ऊपर टर्म्स और कंडीशन लगा रहे हैं, किस तरीके से टैक्सेस अप्लाई किए जाएं, हर एक तरीके से पूरी world wide bitcoin crypto currency और ब्लॉकचेन का धूम धड़ाका मचा है। आने वाले टाइम में हम अपने इंडिया कंट्री में भी देख सकते हैं, क्योंकि जो बैंक लग, यहाँ पर लगा था आरबीआई के द्वारा वो हट चुका है, सुप्रीम कोर्ट का अनाउंसमेंट भी हो चुका है। तो आने वाले टाइम में हम देख सकते हैं कि इंडिया में बिटकॉइन रेगुलेट हो सकता है। आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आखिर इंडिया में कब तक बिटकॉइन रेगुलेट हो सकता है। तो यही था इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी लोगों के लिए। I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और हाँ, चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए take care, best of luck, have a nice day.